गाइस तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि आप जो कैसे कोटक महिंद्रा बैंक में online zero balance saving account कैसे ओपन कर सकते हो। आज की इस वीडियो में आपको ए टू जेड सारा प्रोसेस ऑनलाइन बताने वाला हूं, मोबाइल की स्क्रीन पे ले जाके, और जो है एटीएम और चेकबुक जो कि आपके घर पर बाय पोस्ट डिलीवर करा दिया जाती है विद इन सेवन डेज। और पासबुक के लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर सकते हो और पासबुक को भी बाय ब्रांच से लेके आ सकते हो और जहां भी लगाना वो आप लगा सकते हो। वैसे तो चेकबुक आ जाती है, वही एक प्रूफ होता है तो, और स्टेटमेंट वगैरह वो आप मोबाइल से ही ऑनलाइन निकाल सकते हो। इंटरनेट बैंकिंग चालू हो जाएगी, सारी चीज़ आप ऑनलाइन ही कर सकते हो। आज की इस वीडियो में कंप्लीट दिखाने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग का। आपको सबसे पहले अपना नेम, मोबाइल नंबर, जो भी आधार कार्ड में वो नेम आपको यहाँ पे फिल करना है, email ID, city name, state name, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और आपको ओपन माई अकाउंट पे क्लिक करना है। फिर आपको एक नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो online zero balance saving account Kotak eight one one zero account, कुछ ही मिनट में आप इसको ओपन कर सकते हो। और आप चाहते हो इस क्रेडिट कार्ड भी इसके थ्रू ले सकते हो एफडी के बेस पर। फिर आपको यहाँ पे अपना फुल नेम डालना है आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इस कैप्चा इन दोनों को टिक कर देना। I am not a politically export person नहीं है, हमारे खिलाफ कोई भी एफ आई वगैरह कुछ नहीं है। आपको यहाँ पे इंडियन सिटीजन में आप रहते हो और ओपन माई अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड की जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ फिल करनी है। और नेक्स्ट के बाद आपको यहाँ पे आप देख सकते हो कि अकाउंट ओपन करने के लिए क्या क्या चीज़ मैंडेटरी है। आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और स्मार्टफोन होना चाहिए और एक वाइट पेपर होना चाहिए जब आप केवाईसी कंप्लीट करोगे। अदरवाइज बाद में भी आप कर सकते हो। आपके पास सिर्फ आधार कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, वो आप यहाँ पे फिल करनी होंगी। उसके बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है कि आप जो है डिटेल अकाउंट ओपन करना चाहते हो वो आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ओपन करना चाहते हो, आपको यहाँ यस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर फिल करना है, आधार कार्ड नंबर फिल करना है, टर्म एंड कंडीशन को आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड की जाएगी, वो ओटीपी आपको यहाँ फिल करनी है। और नेक्स्ट आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग एड्रेस यहाँ पे आ जाता है। चेकबुक, एटीएम आपके बाय पोस्ट इसी एड्रेस पे सेंड की जाएगी, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपके सामने आपकी सारी डिटेल्स आ जाती हैं। यहाँ पे आपका फोटो आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आ जाता है। यहाँ पे ऑक्यूपेशन आपको फिल करना होगा, सेल्फ एम्प्लॉयड, सैलरीड हो क्या हो आप, और एनुअल इनकम आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। जैसे कि ऑक्यूपेशन में देख सकते हो self employed, professional, home maker, retired, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट कर लेनी है, दो लाख से कम है या फिर दो लाख से पाँच लाख के बीच में, वो आपको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना, फादर नेम का फादर नेम फिल करना, मदर नेम फिल करना, अपना यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है और डेट ऑफ बर्थ आधार के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी। और नेक्स्ट, उसके बाद आप यहाँ पे नॉमिनी बनाना चाहते हो अकाउंट में, अगर बनाना चाहते हो तो आपको यस पे क्लिक करना है। तो आपको जो है डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी होगी, नॉमिनी का नेम, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ, आपके साथ क्या रिलेशन है। यदि नहीं बनाना चाहते हो तो आई do it later पे आपको क्लिक करना, हम बाद में बनाएंगे। और कंटिन्यू, आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो, प्रीव्यू आ जाता है आपके सामने। एक बार आपको ये सभी को चेक कर लेना और कंटिन्यू पे क्लिक करना। उसके बाद आपको इन सभी डिक्लेरेशन को कंप्लीट करना है, यहाँ पे आई ऑथोराइज इसको टिक करना है और नीचे आओगे सभी को टिक करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और ये M T M I T C यानी कि in some important term and condition को भी एक्सेप्ट करना होगा। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, इन तीनों को आपको एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे अपना कम्युनिकेशन एड्रेस फिल कर देना, house number, locality, area, pin code और इसको आपको टिक पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करना है केवाईसी कंप्लीट करने के लिए, अदरवाइज यहाँ से आप छोड़कर भी जा सकते हो। फिर आपको यहाँ पे अपना फोटो क्लिक करना होगा। अगर आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड और आधार कार्ड है तो आप जो अभी वीडियो के वाई से अकाउंट ओपन करने के बाद विद इन आठ घंटे के अंदर आपको जो कोटक महिंद्रा बैंक की तरफ से C R N number send कर दिया जाता है। वो सी आर एन नंबर को आपको कॉपी कर लेना है। एट वन वन को प्ले स्टोर से यहाँ से डाउनलोड करना है। इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा, click here to log in पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको yes send secure S M S now, जो भी मोबाइल नंबर आपने डाला था उसी वो सिम इसमें होनी चाहिए, इसी से एक एस एम एस सेंड किया जाएगा, यानी कि आपके पास बैलेंस भी उसमें होना चाहिए या फिर एस एम एस होने चाहिए। एस एम एस सेंड करने के बाद सेंड सिक्योर एस एम एस पे क्लिक करना है। जैसे कि वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हो आपका सी आर एन नंबर आ जाएगा। फिर आपने जो भी अकाउंट बनाते समय यानी ओपन करते समय जो भी डिटेल्स आपने फिल की थी वो आपको यहाँ पे अपना मदर नेम पूरा फिल करना है। आपको यहाँ पे PAN card number, date of birth fill करनी है और सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एम पिन बना होगा, बनाना होगा सिक्स डिजिट का। यहाँ पे आप देख सकते हो कैसा नहीं होना चाहिए, आपको कुछ भी बना सकते हो सिक्स डिजिट का, उसको आपको कंफर्म करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी एक फ़ोटो को क्लिक कर देना, अपने या फिर कोई भी फ़ोटो लगा सकते हो, गैलरी से सेलेक्ट कर सकते हो या फिर फ़ोटो को ले सकते हो डायरेक्ट, और नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब आपका जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा।
आपका सक्सेसफुली अकाउंट ओपन हो चुका है और सात दिन के अंदर अंदर आपके चेकबुक और एटीएम बाय पोस्ट घर पे डिलीवर करा दिए जाएंगे। अब बात करते हैं आपको पासबुक को कैसे ऑर्डर करना है। ये वीडियो मैंने बना दी है, दो मिनट की वीडियो है, इसको जाके देख लेना और पासबुक को अप्लाई करने का प्रोसेस भी आप इस वीडियो में सीख जाओगे। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।